में से बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में इसलिए आते हैं क्योंकि हमें अपनी इन्वेस्टमेंट का एक रिटर्न चाहिए होता है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट का अपना एक रिटर्न, एक अच्छा रिटर्न देखना चाहते हो तो उसके लिए सबसे बेस्ट चीज़ है intraday. intraday में ट्रेड कैसे करें, इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल्स दूंगा कि intraday क्या है, sharemarket में इसका क्या इम्पैक्ट है और कैसे intraday आपको एक अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है बेस्ड ऑन रिसर्च। में से बहुत से लोग स्टॉक मार्केट में आते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट का एक अच्छा एक रिटर्न जानने के लिए, लेकिन उसमें से बहुत से लोग हम गलती करते हैं कि अपना जो फंड्स है वो हम कुछ कुछ स्टॉक्स में लगा देते हैं जिनके प्राइस एकदम से फ्लक्चुएट करते हैं और कभी-कभी गिर भी जाते हैं। तो intraday उसमें एक आपको एक मेजर रोल प्ले करता है कि अगर intraday में आपने अपनी कोई फंड्स लगाया है तो उसका जो है आपको सेम डे में उसको वाइप आउट करना पड़ता है। तो intraday का मतलब क्या है, आपने सुबह खरीदा, शाम को आपने उसको बेच दिया, ये है intraday. intraday के अंदर बहुत सी रिस्क फैक्टर्स जो है यहाँ पे कवर हो जाते हैं कि जैसे ओवरनाइट एकदम से शेयर्स आपके प्राइस बढ़े तो उस चीज़ से आप सिक्योर है कि जैसे आपने किसी टाटा में लगाया और उसका रात में एकदम से शेयर्स बढ़ गया तो उसमें आपको एक चीज़ का बेनिफिट है कि आपने सेम डे ट्रेड किया था तो उसमें आपका सेम डे में ही पैसा निकल जाएगा। तो सपोज करिए आपने intraday में कोई शेयर परचेस किए तो उसमें आपका एक बेनिफिट ये रहेगा कि जैसे अगर आपने intraday में उसको खरीदा तो उसमें जैसे आप सेम डे उसको अपना निकाल सकते हो, मतलब मीन्स आप उसको वाइप आउट कर सकते हो। तो intraday में आपका एक ये बेनिफिट है कि कोई भी जैसे ओवरनाइट प्राइस हाइप हुआ, जैसे कोई प्राइस ऊपर गया या कोई प्राइस नीचे आया, उस चीज़ से आप सिक्योर रहोगे intraday में। intraday का एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि intraday में होता क्या है। intraday में सपोज करिए आपने एक टाटा का शेयर परचेस किया और मैं कहता हूँ आपने वन थाउजेंड का परचेस किया और उसकी ओपनिंग कॉल वन थाउजेंड रही हो और उसकी जो क्लोजिंग कॉल हो वो सपोज करिए वन थाउजेंड फोर्टी रुपीज़ की है शाम तक की, जब वो मार्केट क्लोज होगा तो आपका दिन का profit फोर्टी रुपीज़ का रहेगा। हो सकता है वो कम भी हो, हो सकता है वो ज़्यादा भी हो, लेकिन intraday में सेम डे का profit आपका एक हज़ार से लेके एक चालीस रुपये तक का profit आपका उसमें बन गया, तो उसको हम intraday कहते हैं। intraday में आपको बहुत से बेनिफिट भी मिलेंगे, जैसे आपने सपोज किया कि आपने कोई कंपनी के शेयर परचेस करने और आपके पास उतने फंड्स हैं नहीं, तो आपको ब्रोकर जो है एक मार्जिन प्रोवाइड कर देगा जिसके थ्रू आप अपने वो शेयर्स खरीद सकते हो। जैसे सपोज करिए आपने, अ, थर्टी थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड के शेयर परचेस करने हैं कोई भी कंपनी के, जो भी profit बनेगा वो आप ही का होगा और बाकी जो ब्रोकर से आप मार्जिन लोगे वो आप उसको रिटर्न कर दोगे। लेकिन उसमें नुकसान ये है कि ब्रोकर जो है आपको जो अमाउंट दे रहा है वो वही अमाउंट लेगा। उसमें अगर शेयर का प्राइस डाउन गया सपोज करिए, तो वो मार्जिन जो ट्रेडिंग उसने आपको दिया है वो उसको आपको एज अ लॉस भी देना पड़ जाता है कभी-कभी। तो बहुत सी चीज़ें intraday के अंदर कि जब प्राइस अप जा रहा है तब आपको उसको फ्रीक्वेंटली हर दस मिनट, पंद्रह मिनट, आधे घंटे, एक घंटे का चार्ट आपको हमेशा देखते रहना है intraday के अंदर। लेकिन एक आपका उसमें बेनिफिट भी है कि आप जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करते हो sharemarket के अंदर उस चीज़ से आप बच सकते हो। जैसे आपने कोई शेयर परचेस किया हो, उसको आप दस दिन में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में या महीने भर के अंदर वाइप आउट करते हो, तब जाके उसका लॉस एंड profit बहुत आपका मैच नहीं करता है। तो intraday में आप इस चीज़ में एक बहुत बेनिफिट रहेगा कि आपका सेम डे का निकला, profit आया, लॉस आया, वो तो थोड़ा मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, ये चीज़ है कि आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट जो आप कहते हो कि sharemarket में होती, उससे आप बच जाते हो और intraday इस चीज़ में एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो intraday आपके लिए नहीं है। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए जाना है तो आप ऐसे स्टॉक्स परचेज करिए जो एक वाइब्रेंट पे चलते हैं, जो एक, जिनकी एक पेस बहुत अच्छी चलती है, स्मूथ चलती है, उसमें आप इन्वेस्टमेंट करिए। या फिर आप एक स्मॉल केस ले लीजिए, उनके पोर्टफोलियोज बहुत अच्छे हैं, उन पोर्टफोलियो के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इतना सब कुछ था intraday के रिगार्डिंग। अगर आपको इन्वेस्टमेंट अपनी करनी है तो आप ग्रो में, upstox में कहीं भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मैं पर्सनली ग्रो में करता हूँ तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप intraday के बारे में कुछ और जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट करो।